हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं इन्वर्टर के बारे में। inverter Mein problem आ रही है कि वो यूपीएस ऑन दिखा रहा है और दूसरा उसमें ओवरलोड का इंडिकेटर शो कर रहा है। जैसा हमारे पास कस्टमर का कॉल आया है, हम उसको साइड पर ही जाकर सही करेंगे, उसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत आ रही है, और उसको साइड पर ही जाके देखेंगे। दोस्तों इसमें क्या है, कई बार ऐसा होता है छोटी छोटी कमियां होती हैं जिनकी वजह से मतलब वो इन्वर्टर नहीं चलता है, और हो सकता है तो आपके इन्वर्टर में भी ये प्रॉब्लम आती है तो आप भी इसको इस तरीके से सही कर पाएंगे। मैं पूरा डिटेल से बताऊंगा आपको कि इन्वर्टर में क्या दिक्कत थी। यूपीएस ऑन दिखा रहा है और एक ओवरलोड का इंडिकेटर है जो साइन कर रहा है, बाकी उसके अलावा इसमें और कोई दिक्कत नहीं है। इसी प्रॉब्लम को हम साइड पर ही जाकर सही करेंगे। आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो पूरा देखना है, ध्यान से देखना है। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और कोई भी सवाल हो तो कमेंट कर ही सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस चैनल पर हम आपको काफ़ी नॉलेज वाली अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहते हैं और दोस्तों आपका काफ़ी अच्छा प्यार मिलता है हर वीडियो पर, तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो पर भी आपका काफ़ी अच्छा प्यार मिलेगा। दोस्तों उससे पहले मैंने एक इन्वर्टर की वीडियो बनाई थी, इन्वर्टर कैसे सेट करें, उस पर काफ़ी अच्छा प्यार आपका मिला है और उस पर कंटिन्यू अच्छे व्यूज़ भी आ रहे हैं। और दोस्तों अब हम इसको साइड पर ही जाकर सही करेंगे और देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो पूरा देखना है, ध्यान से देखना है। मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल technical samay. तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें एक ओवरलोड का इंडिकेटर शो कर रहा है, उसके अलावा एक इंडिकेटर और है, यहाँ पर आप देख सकते हैं उसको। ये इंडिकेटर ऑन है लेकिन इस कंडीशन में ये वर्क नहीं कर रहा है। बाकी इसके दो इंडिकेटर हैं जो मेन का और चार्जिंग का, वो भी शो नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले हम बोर्ड में लाइट चेक करेंगे। तो यहाँ पर हमने बोर्ड में जब लाइट चेक की तो बोर्ड में लाइट कंटिन्यू आ रही है, इसका मतलब inverter में ही कोई प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर ये इस कंडीशन से ये दिखाई दे रहा है। तो हम इसके पीछे जब हम देखते हैं तो पीछे हम किस तरीके से वायर लगी हुई है, तो यहाँ पर एक मेन चाबी इसकी ट्रिप हुई पड़ी है। तो इसको हम ऑन कर देंगे और ऑन करने के बाद हम क्या करेंगे, ऑन करने के बाद भी आपको यही दिक्कत आ रही है। इसके लिए हम क्या करेंगे कि इन्वर्टर को ऑन ऑफ करके एक बार देखते हैं और दोबारा चलाते हैं तो ये ओवरलोड की प्रॉब्लम अब भी इसमें आ रही है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसका जो पीछे का वायर है इसको निकाल देना है। ये हमने निकाल दिया है। अब हम इसको ऑन ऑफ करेंगे और यहाँ पर देखते हैं ये इन्वर्टर हमारा चलता है या नहीं चलता है। तो यहाँ पर हम इसको ऑन करेंगे। तो ऑन करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं हम यहाँ पर इसको चलाने की कोशिश कर रहे हैं तो लेकिन ये अभी भी ये नहीं चल रहा है। और फिर हम इसको एक बार दोबारा से ऑन ऑफ करके देखेंगे तो यहाँ पर ये मेन ऑन आ गई है इसमें और ये चार्जिंग भी शो कर रही है। तो मतलब चार्जिंग भी शो कर रहा है, मेन ऑन कर रहा है, इसके अलावा इसमें इको मोड भी इसका दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर हम इसके जब फेस चेक कर रहे हैं तो फेस भी ये निकाल रहा है। अब कमी कहाँ है, क्या प्रॉब्लम है, तो हम क्या करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कमी इसमें क्या है। तो आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो ध्यान से तरीके से देखें और समझें। अगर कहीं पर समझ नहीं आ रहा है तो आप उस पार्ट को नोट करके आपको हमको कमेंट कर सकते हैं कि इस ये पार्ट हमको समझ नहीं आया तो हम उसको आपको समझा देंगे। तो यहाँ पर हम इसको लाइट को ऑफ़ कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्विच को हम इस यहाँ पर ऑफ़ कर रहे हैं, तो ये ऑफ़ करने के बाद भी चल रहा है। अब ये क्या प्रॉब्लम है, ऑफ स्विच ऑफ कर दिया, मतलब मैन तो ऑन ऑफ हो गई, फिर भी ये वर्क कर रहा है, यानी कि मैन ऑन आ रही है, इको मोड दिखा रहा है, सिर्फ इसमें चार्जिंग नहीं आ रही। तो ये क्या पंगा है, क्या मिस्टेक है, तो आप यहाँ देख सकते हैं। मैं आपको दिखाने की कुछ कोशिश करूँगा और समझाने की, बताने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे क्या है, हम आपको बता दें कि आपको क्या है कि जब भी आप इन्वर्टर चेक करने जाते हैं तो उसके सारे पहले तो बैटरी के चेक करें, खुट्टे वगैरह कोई लूज़ तो नहीं है। उसके अलावा अगर उसमें कोई भी इंडिकेटर नहीं आ रहा है तो उसके फ्यूज़ चेक करें बैटरी वाले। अगर उसमें इंडिकेटर आ रहे हैं, लो बैटरी लो का है तो उसके कार्बन वगैरह चेक करें, या फिर हो सकता है बैटरी में पानी कम हो, ये सारी चीज़ चेक करें। यहाँ पर अब मेन आ रही है, लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है, तो हम इसका जो पीछे हमने वायर लगाया है इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर हम इसको जब चेक कर रहे हैं तो यहाँ पर इसमें फेस कंटिन्यू बोल रहा है, जिसकी वजह से एमसीबी डाउन हुई थी इसकी, और उसी की वजह से मतलब इसमें वर्क नहीं कर रहा था ये। तो इसमें एमसीबी डाउन हो गई, अगर ये पुराना मॉडल इन्वर्टर होता तो इसमें प्रॉब्लम हो सकती थी। तो ये क्या है कि अब हम इसकी फिटिंग चेक करेंगे कहाँ से ये फेस आ रहा है। तो अब हमने जब इनसे बात की तो इन्होंने हमको बताया कि एक बोर्ड हमने रिपेयर करवाया था, उस बोर्ड में इन्होंने क्या है कि ये फेस डायरेक्ट कर दिया इन्वर्टर वाला। तो अब इसमें क्या है कि इन्वर्टर में भी ये फेस आ रहा है, यहाँ पे भी ये फेस आ रहा है, लेकिन ये वर्क नहीं कर रहा है। अब हम इसके जो इसका जो फेस है, मतलब जहाँ पे इन्होंने बोर्ड रिपेयर किया है वहाँ पर हम जाकर उसको चेक करेंगे और देखते हैं कहाँ से इसका फेस टच हुआ पड़ा है। तो हमने इसको जब हमने देखा तो एक बोर्ड में हमको इसको डायरेक्ट मिला, जो इन्होंने गलती से वो लगा दिया था, इसमें फेस आ रहा था कंटिन्यू, जिसकी वजह से मेन चाबी डाउन हो गई थी और बाद में ये वर्क करना मतलब काम करना इसने बंद कर दिया। तो हमने उस बोर्ड को अलग हटाकर, मतलब उसके फेस को अलग हटाकर फिर उसको रिपेयर किया और उसके बाद हमने जब इसमें वायर लगाया तो यहाँ पर इसकी मेन तो ऑन आ रही है, लेकिन ये चार्जिंग शो नहीं कर रहा है और ना ही अब ये ओवरलोड दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप इसको सही कर पाएंगे।
तो फ्रेंड्स आपने देखा, मैंने आपको बताया इसमें ये इंडिकेटर जो ओवरलोड दिखा रहा था और यूपीएस ऑन था, ये किस वजह से दिखा रहा था। एक तो इसमें मैन चाबी थी जो पीछे की एमसीबी होती है वो ट्रिप हुई पड़ी थी, और दूसरा इसमें जो फेस होता है, जो सिंगल वायर होती है इन्वर्टर की, जो हम फिटिंग करते हैं सिंगल वायर से, उसमें फेस आ रहा था। इन्होंने क्या किया, कहीं से उसको मतलब फेस में टच कर दिया, जिसकी वजह से उसमें फेस आ रहा था और एमसीबी डाउन हो गई। एमसीबी डाउन होने की वजह से ये इन्वर्टर बच गया। और अगर इसमें एमसीबी नहीं होती और इन्वर्टर वैसा होता और पुराना मॉडल का, तो इसमें और कोई problem हो सकती थी। फ़िलहाल ये क्या है, एमसीबी डाउन होने से बच गया था। और हमने इसमें चेक किया तो इसमें फेस कंटिन्यू आ रहा था। इस फेस को हमने फिर सारी फिटिंग में चेक करके देखा तो एक जोड़ पे से हमें इसे डायरेक्ट मिला। हमने उनसे पूछा था क्योंकि उनके लाइट में कुछ फॉल्ट हुई थी, तो एक बोर्ड में से उन्होंने क्या किया था, उस बोर्ड को सही किया था उन्होंने खुद नहीं या फिर किसी से करवाया था। तो उसमें क्या है, उसने फेस टच कर दिया, जिससे लाइट से ही तो सारी लाइट आ गई, लेकिन इन्वर्टर उनका काम करना बंद कर दिया। तो आप जब भी लाइट मतलब इन्वर्टर सही करने जाते हैं तो उसको चेक करें कि जो हमारी लाइट है, जो हमने जिसमें मतलब फेस लगा रहे हैं हम, इन्वर्टर का आउटपुट जो इन्वर्टर निकालता है फेस का, उसको चेक करें कि उसमें फेस तो नहीं आ रहा रिटर्न। रिटर्न अगर फेस आएगा तो आपको ये problem आ सकती है। यहाँ पर यही problem थी, इसके फेस आने की वजह से ये एमसीबी ट्रिप हो गई थी और उसकी वजह से ही ये ओवरलोड दिखा रहा था। उसके बाद हमने फेस को वहाँ से कट कर दिया और कट करने के बाद इसको सही करके फिर दोबारा से ऑन किया हमने, एमसीबी को ऊपर किया और उसके बाद हमने इसको चलाया तो ये ओके चल गया, इसमें कोई problem नहीं आई। तो दोस्तों अगर इस तरह की फॉल्ट आपके इन्वर्टर में आती है तो आप इसको इस तरीके से सही कर सकते हैं। इसके अलावा आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और अच्छी अच्छी वीडियो और अच्छी नॉलेज वाली वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। यहाँ के यहाँ तक कि हम आपको अनबॉक्सिंग वीडियो और motor winding, washing machine repairing, इस तरह की वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल हो और आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो आप कमेंट करें। अगर ज़्यादा कमेंट आपके आएंगे तो हम उस पर वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।